इंदौर जिला न्यायालय परिसर में जिला विधिक सेवा प्राधिकरण इंदौर के नेतृत्व में नेशनल लोक अदालत का आयोजन किया गया। इस साल की ये पहली नेशनल लोक अदालत है, जिसमें बीस हजार से ज्यादा केस सुनवाई के लिए रखे गए हैं। आमजन की विभिन्न तरह की समस्याओं का तत्काल हल निकालने के उद्देश्य से 9 मार्च को नेशनल लोक अदालत का आयोजन किया गया। इस साल की ये पहली नेशनल लोक अदालत है। इसमें बीस हजार से ज्यादा केस सुनवाई के लिए रखे गए हैं। जिला जज भगवती प्रसाद शर्मा ने बताया कि इंदौर के साथ ही चारों तहसील महू, सांवेर, हातोद और देपालपुर में लोक अदालत का आयोजन किया गया। इंदौर मुख्यालय पर कुल 45 खंडपीठ बनाई गई हैं। जिला कोर्ट के अलावा फैमिली कोर्ट और श्रम न्यायालय में भी खंडपीठ बनाई गई है। इन खंडपीठों में बीस हजार से ज्यादा केस रखे गए हैं, जिनका आपसी सुलह व समझौते के माध्यम से निराकरण के प्रयास किए जा रहे हैं। नोटिस जारी कर पक्षकारों को बुलाया है ताकि उनके केस का जल्दी निराकरण हो सके।
ये इस वर्ष की पहली बृहद नेशनल लोक अदालत है और इसका आयोजन इंदौर मुख्यालय तथा हमारी इंदौर की चारों तहसील महू, डॉक्टर अम्बेडकर नगर जिसे कहते हैं सांवेर, हातोद और देपालपुर सभी जगह आयोजन किया गया है। इंदौर मुख्यापल मुख्यालय में कुल 45 खंडपीठ बनाई गई हैं। इसके अलावा तहसील प्लेसेस पे भी जितने जजेस हैं उनकी खंडपीठ बनाई गई हैं। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के अलावा फैमिली कोर्ट में भी पाँच खंडपीठ बनाई गई हैं। श्रम न्यायालय में भी खंडपीठ है और इन सभी खंडपीठ में कुल मिलाकर बहुत उन्नीस बीस हज़ार से ज़्यादा केसेस रखे गए हैं, जिनका आपसी समझौते और आपसी सुलह के माध्यम से निराकरण करने का हम प्रयास करेंगे।
वहीं लोक अदालत को लेकर एडीसीपी अरविंद तिवारी ने कहा कि समन्स के चालान की रसीद कोर्ट के आदेश से कटी है। उन्होंने कहा कि जो चालान कोर्ट में पेश हो जाते हैं उनकी रसीद कटती है। यातायात पुलिस के यहाँ पर पंद्रह काउंटर बने हैं, जिस पर लगातार लोग आ रहे हैं और रसीद काटी जा रही है। इससे ये फायदा होगा कि कोर्ट जाने में समय बच जाएगा। चालान में छूट को लेकर उनका कहना है कि जिनके पास छूट का अधिकार होता है वो छूट देता है। उनका कहना है कि हम कोर्ट के आदेश से जुर्माना कर रहे हैं, कोर्ट ने जितना जुर्माना किया हम उतना ही कर रहे हैं।
ये जो राष्ट्रीय स्तर पर लोक अदालत लगाई जाती है, उसी के तारतम्य में आज 9 मार्च को इंदौर में भी लोक अदालत लगी है और इसमें जो समन्स के रहते हैं चालान, उनकी रसीद कट जाती है और ये जो रसीद कट रही है ये सभी कोर्ट के आदेश से कट रही है।
बाइट।
जो हमारे लोगों की सीएफ होती है वो नहीं है, तो जो कोर्ट में चालान पेश हो जाते हैं उनकी रसीद कटती है। तो हमारे लगातार करीब पंद्रह काउंटर यहाँ पर लगे हुए हैं, जिसमें लगातार लोग आ रहे हैं और उनकी हम रसीद काट रहे हैं। तो जो कोर्ट में जाने में समय लोगों का नुकसान होता है वो बच जाता है। नहीं, उसमें देखिए जो छूट देते हैं वो संबंधित डिपार्टमेंट देते हैं, तो जिनके पास ये अधिकार है कि वो छूट दे सकते हैं वो लोग छूट दे सकते हैं। हमारे यहाँ कोर्ट के आदेश से हम जुर्माना कर रहे हैं, तो कोर्ट ने जितना बताया है जुर्माना हम उससे न ज़्यादा कर सकते हैं न कम कर।
बहरहाल लोक अदालत में चेक बाउंस, बैंक से संबंधित विद्युत विभाग, यातायात के संबंध में मोटर एक्सीडेंट क्लेम आदि सब मामलों में सुनवाई कर उनका निराकरण किया जा रहा है। इंदौर से राजीव टाइम्स की रिपोर्ट।